हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल BAMS lectures में और मैं हूं आप सभी के साथ भव्या। आज हम आचार्य वाग्भट के बारे में जानेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। आयुर्वेदीय ग्रंथों में चार वाग्भट्टों का वर्णन प्राप्त होता है: वृद्ध वाग्भट, लघु वाग्भट, मध्य वाग्भट और रस वाग्भट। तो जो मध्य वाग्भट हैं उनका वर्णन कुछ ही ग्रंथों में प्राप्त होता है और जो रस वाग्भट है उन्होंने रस रत्न समुच्चय जो ग्रंथ है आपका उनकी रचना की है। तो हम आज मेनली वृद्ध वाग्भट और लघु वाग्भट के बारे में जानेंगे। जैसे कि एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल मैटर चलता है कि वाग्भट ने अष्टांग हृदय और अष्टांग संग्रह दो दो ग्रंथों का रचना की है, तो किसने कौन से ग्रंथ की रचना की है इसके बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं वृद्ध वाग्भट की। तो जो वृद्ध वाग्भट हैं उन्होंने अष्टांग संग्रह नामक ग्रंथ की रचना की थी। इन्हें प्रथम वाग्भट भी कहते हैं। अष्टांग संग्रह के पूर्ववर्ती ग्रंथ समझने में कठिन थे और उनमें ayurveda के एक एक अंग का ही वर्णन था। अतः आठों अंगों से परिपूर्ण ऐसे ग्रंथ की रचना वृद्ध वाग्भट ने की थी। वृद्ध वाग्भट के जो पिताजी थे उनका नाम सिंहगुप्त था और इनके दादाजी का नाम भी वाग्भट था और इनके दादाजी का ही नाम इन पे सरपास किया गया था। उनके गुरु का नाम अवलोकिता था और इन्होंने अपने पिताजी और अपने दादाजी से ही ayurveda के ज्ञान की प्राप्ति की थी। वृद्ध वाग्भट के काल की बात करें तो ये छठी शती के माने जाते हैं। ayurveda में इन्होंने अष्टांग संग्रह की रचना की थी, जैसा कि हम आपको बता चुके हैं। अष्टांग संग्रह में कुल छह स्थान हैं और 150 अध्याय हैं, जो कि कुछ इस प्रकार हैं। सबसे पहले सूत्र स्थान जिसमें 40 अध्याय हैं, फिर शारीरिक स्थान जिसमें 12 अध्याय हैं, फिर निदान स्थान जिसमें 16 अध्याय हैं, चिकित्सा स्थान जिसमें 24 अध्याय हैं, कल्प स्थान जिसमें 8 अध्याय हैं, उत्तर स्थान जिसमें 50 अध्याय हैं। इस प्रकार से कुल 6 स्थान और कुल 150 अध्यायों का वर्णन इन्होंने अष्टांग संग्रह में किया है। अब हम बात करते हैं लघु वाग्भट की। तो जो लघु वाग्भट है इन्होंने अष्टांग हृदय ग्रंथ की रचना की है। इन्हें द्वितीय वाग्भट या स्वल्प वाग्भट भी कहा जाता है। तो इनके जो काल है वो 7वीं शताब्दी का माना जाता है और जैसे कि आप सभी को पता है कि जो अष्टांग हृदय है उसमें कुल 6 स्थान है और 120 अध्याय हैं। इसमें से सबसे पहले सूत्र स्थान जिसमें 30 अध्याय हैं, फिर शारीरिक स्थान जिसमें 6 अध्याय हैं, फिर निदान स्थान जिसमें 16 अध्याय हैं, चिकित्सा स्थान जिसमें 22 अध्याय हैं, कल्प स्थान जिसमें 6 अध्याय हैं, उत्तर स्थान जिसमें 40 अध्याय हैं। तो इस प्रकार से इसमें कुल 6 स्थान हैं और टोटल 120 अध्याय हैं। तो इस प्रकार से वाग्भट का ayurveda में क्या कंट्रीब्यूशन रहा, उनका क्या इम्पोर्टेंस था, वो मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। सो, आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much. Have.